सो हेलो एवरीवन तो फिर कैसे हो सारे स्टूडेंट्स तो यार जितने भी स्टूडेंट्स हमारे UPTU के, एक बहुत बड़ी कंफ्यूजन दिमाग के अंदर चल रही है। That is क्या है यार कि Physical Reporting कब करनी है हमें, ठीक है ना? हमें कब Physical Reporting करनी है? कुछ बच्चे राउंड वन में फ्रीज कर चुके हैं, कुछ बच्चे राउंड टू में फ्रीज करेंगे, कुछ बच्चे राउंड थ्री तक में जाकर फ्रीज होगा या फ्लोट होगा। बच्चे सोच रहे हैं कि हमें कब करना है, कुछ बच्चे राउंड फोर में जाकर के करने वाले हैं फ्रीज। तो करना कब है भाई, इस चीज़ का कुछ बता दो हमें, ठीक है। तो बहुत सारे बच्चों का ये सिमिलर सा डाउट आ रहा था, हमने सोचा एक वीडियो के थ्रू आपको जल्दी से इस चीज़ को क्लियर किया जाए, ठीक है। तो इस वीडियो को ध्यान से देखना जिससे आपके भी सारे ये इसके रिलेटेड डाउट्स क्लियर हो जाएं, ठीक है। अब ज़्यादा नहीं बात करते हैं, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली चीज़, चाहे आपने राउंड वन में फ्रीज़ किया हो, ठीक है, फ्रीज फ्लोट मेरे को बताने की ज़रूरत नहीं। फ्रीज़ का मतलब जो कॉलेज आपको मिला था आप उससे नेक्स्ट राउंड में पार्टिसिपेट नहीं करना चाह रहे हो, that is freeze. Float का मतलब अपग्रेड करना चाह रहे हो, ठीक है। तो राउंड वन में फ्रीज़ किया हो, राउंड टू में फ्रीज़ किया हो, राउंड थ्री तक में आपने फ्रीज़ किया हो, क्या फ्रीज़ किया हो, फ्रीज़ की बात कर रहा हूँ मैं, फ्लोट की नहीं। फ्रीज़ किया हो अगर आपने, तो आप सभी को रिपोर्टिंग करनी है एक तारीख से लेकर के चार नवंबर के बीच में। कब से? एक नवंबर से लेकर के चार नवंबर के बीच में। आप कब टाइमिंग पूछोगे, सुबह आठ बजे नौ बजे पहुंच जाना, शाम के तीन चार बजे तक चल रहा होता है, जो भी कॉलेज का टाइम है, ठीक है। तो इस तरीके से होगा। आप बच्चे बोलेंगे कि राउंड थ्री तक में जाकर के अगर हमने फ्लोट कर रखा है, ठीक है, राउंड थ्री में अगर हमने फ्लोट किया हुआ है तो क्या हमें रिपोर्टिंग करनी पड़ेगी एक से चार के बीच में? तो नहीं, नहीं करनी है आपको, क्योंकि आप राउंड थ्री के बाद राउंड फोर में जा रहे हो, फ्लोट किया है तो आपने, तो फिर आपको कब करनी होगी? तो देखो राउंड फोर का जो हमारा अलॉटमेंट आ जाएगा वो आएगा पाँच तारीख को, तो हमारा फिर पेमेंट होगा छः से सात के बीच में, ठीक है। तो हमारा Physical Reporting कब होगा? सात से लेकर नौ के बीच में। कब से? सेवन टू नाइन के बीच में। तो बच्चे आप क्यों परेशान हो रहे हो Physical Reporting को लेकर के, ठीक है ना, परेशान ना हो। यानी कि अगर आप राउंड थ्री तक फ्रीज कर दिया आपने जो भी कॉलेज, तब आपको जाना है एक से चार के बीच में, एक से चार नवंबर के बीच में। अगर आप राउंड फोर में पार्टिसिपेट कर ही रहे होगे फ्लोट करके, अगर आप कर रहे हो, तो आपको फिर सात तारीख से लेकर के नौ तारीख तक जाना है, ठीक है। तो अब शायद क्लियरेंस मिल गया होगा, दिमाग में क्लियर चीज़ें हो गई होंगी, ठीक है। लेकिन ये तो चीज़ क्लियर हो गया। अब इसके बाद बच्चे सोचेंगे कि मेरे को जो बच्चे को गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा वो इंटरनल स्लाइडिंग राउंड में भी जाएंगे, ठीक है। इंटरनल स्लाइडिंग राउंड क्या होता है? वो गवर्नमेंट वाले कॉलेजेस के लिए होता है, ठीक है। वो इंटरनली ब्रांच अपग्रेडेशन होता है। तो उन बच्चों को क्या है, रिपोर्टिंग तो इसी टाइम पे करना है, रिपोर्टिंग तो आपको कर लेना है, फिर वो बाद में जो है आपका चीज़ चेंज हो जाएगा जो भी ब्रांच है। देखो यार ये सारी चीज़ तो हो गई। अभी देखो यार सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि अभी आप सभी का राउंड थ्री का चॉइस फिलिंग शुरू होगा, ठीक है। और राउंड थ्री का चॉइस फिलिंग अगर आपका अच्छा ना हुआ तो फिर राउंड फोर में भी वो गड़बड़ी रहेगी। क्यों? क्योंकि आपको बस लास्ट चॉइस फिलिंग का मौका मिला, लास्ट चॉइस फिलिंग इस ईयर का, ठीक है। इस साल जितने बच्चे पार्टिसिपेट कर रहे हैं लास्ट चॉइस फिलिंग है, इसके बाद कोई चॉइस फिलिंग का मौका नहीं मिलेगा, फिर अगले साल ही जाकर के मौका मिलने वाला है, ठीक है। तो लास्ट चॉइस फिलिंग है तो आप चाहते हो कि बेस्ट हो, जिससे कि राउंड फोर में भी कुछ अच्छा हो जाए, ठीक है ना। तो अगर ऐसा आप लोग चाह रहे हो तो जाकर के हमारा Counselling Support ज्वाइन कर लो, जिसका प्राइस फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ है। और जितने बच्चे को भी ना पता हो तो इसका प्राइस इंक्रीज़ हुआ है। आप सब किस चीज़ का इंतजार कर रहे हो, क्योंकि आप इंतजार करोगे फिर इसका प्राइस और इंक्रीज़ हो सकता है। तो जल्दी से जाकर के बाय कर लो, because बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसके बाद चॉइस फिलिंग का मौका नहीं मिलेगा और फिर ये पंद्रह सौ रुपये के चक्कर में अपनी लाइफ तो नहीं बर्बाद करना चाह रहे ना, तो जाकर के ज्वाइन कर लेना, जिससे कि आपकी भी बेस्ट काउंसलिंग जर्नी हो जाए, ठीक है। तो जल्दी से जाके ज्वाइन कर लो। सो बस यार, thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत।